नमस्कार साथियों आगे बढ़ते हैं और हम बात करते हैं MP Board Class 10 NCI T Social Science कक्षा दस्वी में सामा जी की ज्यान से आज का हमारा Most Important Question है स्वतंतरता संग्राम के इतिहास में 1929 के लाहोर अधिवेशन का क्या महत हुए क्या Question हम से पूछा गया है स्वतंतरता संग्राम के इतिहास में 1929 के लाहोर अधिवेशन का क्या महत हुए तो आएए इस का answer देखते हैं के सबसे पहले क्या बताया है कांग्रेस का 46 अधिवेशन सन 1929 में लाहोर में लाहोर में हुआ इस अधिवेशन के अध्यक्ष कों थे पंडित जवाहरलाल- नेहरू,' अपने इसी अध्यवेशन में कांग्रेस ने पूर्न स्वराज की मांग की थे कि इसी अधीवेशन में कांग्रेश ने पूर्ण स्वराज की मांग की आगे बताया है स्वतंत्रता की प्राप्ति के लिए सविने अवग्या अंदुलन करने का निणे लिया गया इसी अधिवेशन में स्वतंता प्राप्त करने के लिए सविने अभग्या आंदुलन प्रारम करने का निने लिया गया यह भी निने लिया गया कि हर वर्ष 26 जनवरी का दिन संपूर्ण भारत में स्वतंतरता दिवस के रूप में मनाया जाए इस प्रकार 26 जन्वरी 1930 को स्वतंता दिवस के रूप में मनाया गया इसके मनाया जाने से जन साधारण में एक बड़ा जोश पेदा हो गया और पूर्ण स्वराज का संदेश घर घर पहुँच गया इसी कारण लाहोर अदिवेशन का भारती इतियास में महतवपूर्ण इस्थाने सिंपल सी बात है 26 जन्वरी के दिन एक नेने लिया गया कि 26 जन्वरी के दिन को हर साल स्वतंता के रूप में मनाएंगे इससे क्या हुआ था कि घर घर मतलब यह जो है पेदा हुआ लोगों में है ना इसी कारण इस अदिवेशन का जो दिन है वो काफी इंपोर्टन माना गया है ठीक है गाईस उम्मीद है आपको समझ में आया होगा और अगर फिर भी कोई समझ चाहे तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं ठीक है मिलते हैं अगले वीडियो में अगले कोईशन के साथ तब तक के लिए थैंक यू गाईस